हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी एक कप गेहूं से बना हुआ चटपटा कुरकुरा और सेहतमंद नाश्ता। दोस्तों ये खाने में जितना स्वादिष्ट है कि आप समोसे, कचौड़ी, पकौड़ी सब भूल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं झटपट से। एक बोल में एक कप आटा ले लेना है और इसको अब हम छान लेंगे। छान इसीलिए फ्रेंड, कई बार इसमें जो है थोड़ा सा चौकर होता है या फिर थोड़ा सा डस्ट होता है तो वो अलग हो जाए। यहाँ पर नमक मिला दिया है और एक चम्मच मैंने ऑयल मिला दिया है। अब इसको हल्का हल्का सा हम जो है मैश कर लेंगे और उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको हम गूँथ लेंगे। तो पानी बहुत ज़्यादा हमें नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही मिलाएंगे, क्योंकि अगर ये बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा तो इसका नाश्ता क्रिस्पी नहीं बनेगा। इस तरह आटे का डो लगाकर मैंने रख दिया है साइड में। यहाँ पर देखिए कच्चे आलू ले लिए हैं दो। तो कच्चे आलू को छीलने के बाद में इसको हम कद्दूकस करेंगे। आप चाहे तो चॉपर में चॉप भी कर सकते हैं इसको। इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, हमें जो है कच्चे आलू के लच्छे मिल गए हैं। अब हम एक फ्राई पैन लेंगे या फिर तड़के वाला पैन भी ले सकते हैं आप। उसमें एक चम्मच ऑयल डाल के थोड़ा सा जीरा डालना है और थोड़ी सी राई डालनी है। सरसों के सीड्स जो होते हैं वो, उससे जो है बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आता है। अब हमने जो है आलू काटे थे कद्दूकस, वो डाल दिए और थोड़ा सा ज़रा सा पानी डाल दिया, जिससे कि आलू हमारे जल्दी से बॉयल हो जाए। और नमक, मिर्च, मसाला, हरी धनिया ये सब डाल दिया। हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, ऑप्शनल है। अभी इसको आपको थोड़ी देर के लिए पकाना है। आलू फटाफट से गल जाते हैं फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेते। बट आपको याद रखना है कि ये जो है ज़्यादा लिक्विड नहीं होने चाहिए और जो है हल्का सा जब ये थिक हो जाए तो इन्हें एक प्लेट लेके उसमें आपको ठंडा होने के लिए रख देना है साइड में फैलाकर, जिससे कि हमारा नाश्ता जो है बहुत जल्दी फटाफट ही रेडी हो जाएगा। तो इस तरीके से एक थाली लेकर मैंने इसको रख दिया है पंखे की हवा में। इधर देखिए हम एक कटोरी लेंगे दोस्तों और उसमें लेंगे हम दो चम्मच ऑयल नॉर्मल जो होता है। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर दो चम्मच मैदा ले लीजिएगा और इस सब को जो है हमें मिक्स करना है कुछ इस तरीके से। जब आप इसको प्रॉपर मिक्स कर लेंगे तो इसमें देखिए ऐसे बहुत स्मूथ सा टेक्सचर आ जाएगा। अब इसको रख देना है और इसमें थोड़ा सा पानी मिलाना है। थोड़ा थोड़ा पानी हमको मिलाना है दोस्तों, बहुत ज़्यादा इसको लिक्विड नहीं करना है। देखिए इस तरीके से ये थिक होना चाहिए, गाढ़ा सा होना चाहिए।
इधर देखिए दोस्तों, हमारा जो आटा था, डो तैयार किया था, ये भी सॉफ्ट बन गया है। इसको एक बार अच्छे तरीके से हम गूँथ लेंगे और इसको फोर पेड़े में हम डिवाइड कर देंगे। इक्वल साइज़ के पेड़े हमें बना लेने हैं यहाँ पर। अब दोस्तों तीन पेड़े साइड में रख देंगे और एक पेड़े को लेके हमें इसकी लोई बना लेनी है। और यहाँ पर देखिए इसको थोड़ा सा हम जो है आटे के अंदर ऐसे कोट करेंगे हल्का सा और इसको अब हम बेल लेंगे।
तो साइज़ आपको जो है ऐसा रखना है कि ये बहुत ज़्यादा पतला ना हो जाए, जिससे कि जब हम आलू की कोटिंग करें तो एकदम से मेल्ट हो जाए। थोड़ा सा थिक रखना है आपको, देख लीजिए कुछ इस तरीके का। एक जो है हमने बेल कर तैयार कर लिया है इसका, और दूसरा पार्ट आपने बेल लिया है। तो दो पार्ट हमारे पास हो गए हैं, ये देखिए। अब हमें क्या करना है, जो हमने आलू तैयार किए थे उसको ऐसे दो चम्मच हमें यहाँ पर रख देना है और स्प्रेड कर लेना है सारे में। ये देखिए इस तरीके से हम इसको फैला लेंगे। इसके कॉर्नर भी आपको कवर करने हैं। तो यहाँ पर ये काफ़ी ठंडा हो गया है और आलू है तो अच्छे से ये सेट हो गया है। देखिए तो चारों साइड से कवर करने के बाद जो दूसरा पार्ट था हमारे पास वो हमने ले लेना है और इसके ऊपर ऐसे रख देना है। याद रखिएगा कि पूरे का पूरा जो है नीचे वाला पार्ट कवर हो जाना चाहिए। तो एक रोटी से दूसरी रोटी को हमने ऊपर से ऐसे ढक दिया है और इसके कवर जो कॉर्नर है उनको भी अच्छे तरीके से कवर कर लिया है। थोड़ा सा आटा डालना है, इसको मैंने उल्टा किया और यहाँ पर थोड़ी देखिए थोड़ा सा इसको सेट करने के बाद में आप हल्के हाथ से बेलन चलाएंगे, जिससे कि जो हमने आलू भरा है वो इधर उधर ना जाए और इसमें अच्छे से सेट हो जाए। फ्रेंड्स एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब आप बेलन से उसको थोड़ा बड़ा करेंगे तो बहुत हल्के हाथ से चलाना है, वरना वो फट जाएगा। अब इस तरीके से करने के बाद में देखिए एक नाइफ़ लेना है और इसके पीसेस हम कटिंग कर रहे हैं। तो आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स मैं हाथ से थोड़ा थोड़ा सा सपोर्ट दे के ही आराम से आपको कटिंग करनी है, जिससे कि इसकी शेप ना बिगड़े। एक साइड से कटिंग करने के बाद में दोस्तों हम दूसरी साइड से भी इसकी कटिंग करेंगे और ऐसे ही आप इसको सपोर्ट देते हुए पकड़ते हुए एक हाथ से और दूसरे हाथ से चाकू चलाएंगे। देखिए इस तरीके से आपको इसकी कटिंग कर लेनी है। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो है हमने एक पीस तैयार कर लिया और इसकी इस तरीके से कटिंग कर ली है। और एक पीस अब निकाला हमने एक चकोर वाला और उसको हल्का सा बेंड कर दिया और किनारे से उसको ऐसे जोड़ दिया है, हल्का सा फोल्ड कर दिया है जिससे कि मसाला इसमें से बाहर ना जाए। अब देखिए ऐसे पीस तैयार किया हमने और ऐसे ही करके फ्रेंड्स सारे के सारे पीसेस आप जो है तैयार कर लेंगे। बीच के जितने भी स्क्वायर हैं इनको उठाना है आपको। दोबारा से दिखाती हूँ फ्रेंड्स, एक बार ऐसे हल्का सा साइड से बेंड कर देना है और इस और इसके कॉर्नर को भी आपस में जोड़ देना है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर इस तरीके से हमको लेना है और एक्स्ट्रा चीज़ें निकाल के सारे के सारे पार्ट जो है ऐसे तैयार कर लेने हैं। अभी हम इनको साइड में रख देंगे। एक कढ़ाई में ऑयल गरम करेंगे। जब ऑयल काफ़ी अच्छे तरीके से गर्म हो जाएगा तो जो हमने इसका साटा तैयार किया था उसके अंदर एक पीस लेना है हमको और हम ऐसे डिप करेंगे। देखिए इस तरीके से मैं कर रही हूँ, आप चाहे तो फॉर्क की हेल्प, जो चम्मच होती है उसकी हेल्प से भी कर सकते हैं। यहाँ पर लेना है और एक्स्ट्रा चीज़ जो एक्स्ट्रा पार्ट है ए साटे का वो निकाल के आपको ऐसे हल्का सा निचोड़ के इसमें डालना है। तो थोड़ा सा गैप रख के आपको ये फ्राई कर लेने हैं। जब ये थोड़े से ब्राउन हो जाएंगे उसके बाद में आप इसको टर्न करेंगे, तुरंत नहीं करेंगे वरना ये गीला होता है तो चिपक जाएगा और ख़राब भी हो सकता है नाश्ता। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स कितनी आसानी के साथ में हम हेल्दी सा नाश्ता घर में बना रहे हैं गेहूं के आटे का। जब ये दोनों साइड से पक जाएगा तो आप इसको एक बार दोबारा ऐसे चेक कर लेंगे और ये क्रिस्पी हो जाएगा फ्रेंड्स। तो उसके बाद जो है हम इसको निकाल लेंगे।
इसी तरीके से फ्रेंड्स हम सारे बैच जो है वो तैयार कर लेंगे। दो से तीन बैच देखिए आप बनाएंगे तो आपको कुरकुरा नाश्ता बन के रेडी हो जाएगा। दो अब एक पीस लेंगे हम और यहाँ पर देखिए सेंटर में ऐसे एक लाइन ड्रॉ करेंगे और सेम जो है उसके अपोजिट दूसरी लाइन हम ड्रॉ कर देंगे। इसको हल्का सा हम प्रेस करके देखिए इस तरीके से निकालेंगे तो यहाँ पे हमें स्पेस मिल जाएगा। अब यहाँ पे हमने सारे के सारे पीसेस
दोस्तों आप चाहे तो ऐसे इसमें चाट मसाला मिलाकर और एंजॉय कर सकते हैं नाश्ते को। चाय, चटनी, कॉफ़ी के साथ में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। या फिर और हेल्दी बनाने के लिए इसमें आप अनार के दाने जैसे कि मैं डाल रही हूँ ऐसे डाल दीजिए, इंसर्ट कर दीजिए और ये स्वाद के साथ साथ में सेहतमंद भी बन जाते हैं। जैसे बच्चे बाहर का खाना खाना पसंद करते हैं लेकिन हम उन्हें हेल्दी चीज़ें देते तो फल फ्रूट ज़्यादा वो अवॉइड करते, तो आप ऐसे बना सकते हैं। साथ में आप भी देखिएगा कि इसका टेस्ट जो है डबल हो जाता है, दुगना हो जाता है अगर आप इस तरीके से खाएंगे। खट्टा मीठा फ्लेवर आपको मिलेगा, साथ में क्रिस्पी भी है। तो बाहर के समोसे, कचौड़ी, पकौड़ी जो हम खाते हैं उससे काफ़ी अच्छा है ये। साथ में हमने गेहूँ के आटे से बनाया है घर में, तो देखिए इस तरीके से हमने ये जो है सेहतमंद नाश्ता तैयार कर लिया है। फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है, मेरी मेहनत, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल योगिता की कुकिंग क्लासेस को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस
अब इसको और टेस्टी बनाने के लिए आप यहाँ पर चिली फ्लेक्स ऐड कर सकते हैं, साथ में थोड़ा सा हरा धनिया होता है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। उससे जो है इसका टेस्ट भी एनहेंस होता है और देखने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। साथ ही मैं यहाँ पर चाट मसाला भी मैं डाल रही हूँ, जो मोमोज़ वगैरह में हम खाते हैं तो मज़ा आ जाता है। और यहाँ पर फ्रेंड्स इसको बहुत ज़्यादा सुपर टेस्टी और डिलीशियस बना लिया है हमने, स्वाद के साथ साथ में सेहतमंद भी है। तो कोई भी ओकेशन हो आप इसको ऐसे बनाइए, बहुत ही चटपटा सा और कुरकुरा हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार है।